ओम श्री गनी शैनम दोस्तो शमधान ही शमधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 10 अगस्त शैनिवार के राशी फल के बारे में कि यह दिन तोला राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा तोला राशी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज कोई महत्पपूर्ण और लाबदाएक सूचना आपको प्राप्त होगी दोस्तो और जानकारों के साथ अपने संबंदों को और अधिक मजबूत करें ये संबंद आपके लिए आर्थिक संबंदित कई नई उपलब्दियां उत्पन कर सकते हैं जो आपके भविश्य के लिए काफिल लाबदाएक साबित होंगे दोस्तो साथी साथ आज कोई पैत्रिक संपत्ती संबंदित मामलों के हल होनी की भी आज संभावना है दन के निवेस संबंदित कारों पर आज आप विशे सुरूप से ध्यान दें लाबदायक समय आज आज आपके लिए चल रहा है इसका आप भरपूर सद्यों प्योग करें दोस्तो कर्म धर्म वे समाजिक सेवा संबंदित कारों के परती आज आपका रुजहान रहेगा किसी भी कार्य को करने से पहले उसके बारे में आप गहराई से चानवीन करें इस से आपको उत्तम रिजल्ट प्राप्त होंगे साथ ही साथ समाज में आपका मान सम्मान वेरुत्बा भी बढ़ेगा बच्चों की किसी उपलब्दी से घर में आज सुकून बरा माहूल रहेगा अगर घर में सुधार या साज सज्जा संबंदित कोई योजना बन रही है तो वास्तु संबंदित नियमों का भी आप अवश्य पालन करें दोस्तो किसी मित्र के मुशीबत के समय में आज आप उसका सयोग करेंगे जिससे आपको आत्मिक खुसी प्राप्त होगी साथ ही आपका अपने उसूलों और सिद्धानतों पर अडिक रहना समाज में आपके मान सम्मान में भी विरत दी करेगा बुजुर्गों का आशिरवाद और इसने आज आपको प्राप्त होगा रचनात्मक वैधार्मिक क्रिया कलापों के पिरती आज आपका रुजहान रहेगा जरुतमंदों की साहिता में भी आज आपका समय व्यतित होगा चुनोतियों को स्विकार करना आपके लिए उपलब्दी का मार्ग भी आज खोलेगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुबब होगा दोस्तो आप बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज आप अपने स्वयभाव पर नियंतर रखें क्योंकि कभी कभी वहवार में चड़ चड़ापन आपको अपने लक्षे से भटका सकता है और किसी से धन संबंदित लेन देन को भी आज इस्तगिधी रखें दोस्तो आपके श्वयभाव में एक कारण ही गुसा या उग्रता आने से अचानक ही बनते बनते कामों में विग्न पड़ जाता है इसलिए आत्म अवलोकन करना आवश्चक है और अपनी किसी भी योजना पर कार्य करने से पहले उस पर अच्छी तरह से सोच विचार कर लें दोस्तो बच्चों के किसी समस्या को लेकर आज तनाव रहेगा उन्हें मार्ग दरसन देने की आपको आवश्चकता है मकान वे गाड़ी से संबंदित काग जादों को आप बहुती अधिक समाल कर रखें उनके खोने या रख कर बूलने की आज संभावना बन रही है दोस्तो अपने खर्चों को सीमित रखें नहीं तो बजट बिगड़ सकता है किसी नजिदी की रिष्टिदार से आपकी जिद की वज़े से संबंद खराब होनी की भी आसंग का है दोस्तो अपने श्वभाव में लचीला पन रखें तता रिस्तों की मरियादा का भी आपको ध्यान रखने की आवश्चकता है दोस्तो संतान के किसी गलत संगती की वज़े से आज चिंता रहेगी परंतु आपकी समस्दारी वे सूजबूज से समस्या का हल भी निकलेगा ध्यान रहे कि भावुकता में आकर कोई भी निर्ने ना लें वेवारिक जश्टी कौन रखना आपके लिए आवश्चक है दोस्तो विरोधी आपके लिए आज कुछ मुस्किलें पैदा कर सकते हैं परंतु आप अपना आत्म विश्वास बनाए रखें आपको विजय हासिल होगी दोस्तो साथी साथ आपको अपनी योजनाओं में आज सफलता प्राप्त करने में कुछ मुस्किलों का भी सामना करना पड़ सकता है जिससे आपका मांसिक तनाओ बढ़ सकता है थोड़ा सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं जब की लव लाइफ के शिरेने वाली है दोस्तो वहवायत जीवन को खुस में बनाने में ही आपकी भूमी का अधिक महत्पा पूर्ण रहेगी प्रेम संबंद में किसी प्रकार की खटास उत्पन होनी की संभावना बन रही है अपने वहवार को आप संयमित रखें दोस्तो अपने प्रते कारे में जीवन साती की सला लेना आपके केई कारे को पूरा करने में मदद करेगा प्रेम संबंदों में भी परिवारिक के शुकरती प्राप्त होगी दोस्तो वेस्तता के कारण घर परिवार की देखवाल में उचित समय नहीं दे पा रहे हैं परन्तु जीवन साथी आपकी परिशानियों को समझेंगे और आपका पूर्ण सेयोग करेंगे दोस्तो घर के किसी भी मुद्दे को आपस में बैठ कर सांती पूर्ण तरीके से सुल जाएं और माहोल को खुसनुमा बनाने के लिए मनोरंजन संबंदित प्रोग्रा होंगे और आपके प्रेम जीवन में काफी गहराई आएगी और आपका वैवाएक जीवन काफी खुसनुमा बना रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब का वैवसाई केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तो कारेच छित्र में कोई भी काम करने से पहले किसी अनुबब व्यक्त हो सकते हैं किसी विशिष्ट व्यक्ति से आज मुलाकात हो सकती है और उसकी सला आपके वैवसाई के लिए अधिक फायदेबंद तथा तरक की दायक रहेगी दोस्तो इसकी बहुत अधिक आवश्यक्ता हैं इस बात का आप जरूर ध्यान रखें नौकरी पेशा व्यक्ति को कोई उपलब्दी मिलने के योग आज बन रहे हैं जिससे उनको काफी खुसी का अनुबव होगा दोस्तो वैवसाईक उदेश्यकों को लेकर भी आज कोई नजदी की यात्रा संभव हैं अगर किसी नए कारे की शुरूरात की हैं तो अब उसके उचिते पेरणाम आपको मिल ने सुरू हो जाएंगे नौकरी सेवारत व्यक्ति के लिए भी कुछ ने अवसर आज बन रहे हैं दोस्तो आपको अपनी मेहनत के अनुरूप आज फल दायक पेरणाम प्राप्त होंगे परन्तु मार्केटिंग वे भार के कारों को आज इस्तगित रखें किसी नजदी की मि स्वास्त कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज गला खराब और खासी जुखाम जैसी समस्यां उत्पन हो सकती हैं ला परवाई ना करें अपनी दिन चरिया व्यवस्थित रखें और आयरुवेदिक चीजों का भी अधिक से अधिक आप शेवन करें साथी साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रूजाना योग करें वयाम करें स्वस्थ रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिश निर्वत्र होने के बाद अपनी लंबाई के बराबर काले रंग का धागा नाप लें या दोस्तो फिर आप एक पत्ता बरगद का तोड़ें या दोस्तो उसे आप सुच्छ जल से या फिर गंगाजल से दोकर पहुँच लें अब इस पत्ते पर अपनी कामना रूपी नापा हुआ काला धागा इस पत्ते पर आप लपेड दें या दोस्तो इसके बा और वीडियो को लाइक टरना ना भूलें धन्यवाद